C I E T N C E R T पेश करते हैं दर्जा चार की दरसी किताब हमारे Aas Pass का दूसरा बाब, Kaan Kaan Me. सफ़ा ग्यारह। मेरे कान किसके पास हैं? यहाँ एक तस्वीर दी गई है जिसमें कुछ Janwar दिखाए गए हैं। इन जानवरों के कान आपस में बदले हुए हैं, जैसे जिराफ पर हाथी के कान लगे हैं, हाथी पर चूहे के कान लगे हैं। इसी तरह से और जानवरों के कान भी बदले हुए हैं। क्या ऐसे Janwar अजीब नहीं लगते होंगे? फनकार ने जानवरों के सर पर गलत कानों की तस्वीर लगा दी है। सही कान को सही जानवरों के साथ जोड़ो और नीचे लिखो किस Janwar के सर पर किसके कान हैं। Janwar हाथी, कान चूहा, Janwar खरगोश, कान खाली जगह, Janwar चूहा, कान खाली जगह, Janwar जिराफ, कान खाली जगह, Janwar कुत्ता, कान खाली जगह, Janwar भैंस, कान खाली जगह, Janwar हिरन, कान खाली जगह। सफ़ा बारह। मुख्तलिफ जानवरों के कान मुख्तलिफ अक़साम के होते हैं। मुंदरजा ज़ैल जानवरों में से किन जानवरों के ऐसे कान होते हैं जो बाहर होते हैं? किन जानवरों के कान बाहर नहीं होते? नीचे दिए गए टेबल में लिखो। हिरन, मेंढक, मछली, चींटी, कौवा, बाघ, चिड़िया, भैंस, सांप, छिपकली, सुअर, बतख, जिराफ, हाथी, बिल्ली। क्या तुम्हें लगता है कि जिन जानवरों के कान बाहर नहीं होते उनके कान वाकई नहीं होते? यहाँ एक तस्वीर दी गई है। इस तस्वीर में कुछ Janwar दिखाए गए हैं। इस तस्वीर में जो Janwar हैं उनके नाम लिखो। तुम्हारे ख्याल से क्या इनके कान बाहर होते हैं? इन सभी जानवरों के कान होते हैं, लेकिन वो किसी को दिखाई नहीं देते। सफ़ा तेरह। ऐसे कुछ और जानवरों के बारे में मालूमात हासिल करो जिनके कान बाहर नहीं होते हैं। उनके नाम लिखो। पढ़ो और लिखो। ऐसा Janwar जिसके कान पंखे जैसे होते हैं, पत्तियों के जैसे कानों वाला Janwar. ऐसे Janwar जिसके कान सर के ऊपर होते हैं, सर के दोनों कान रखने वाला Janwar. तुम इस बात से बखूबी वाकिफ हो कि कान सुनने में मददगार होते हैं। कुछ जानवरों में तुम्हें कान महसूस नहीं होते हैं और कुछ में महसूस होते हैं। हम चिड़िया के कान नहीं महसूस कर पाते। चिड़िया के सर के दोनों तरफ बारीक सुराख होते हैं। उमूमन परों से ये सुराख ढके रहते हैं। ये चिड़िया को सुनने में मदद देते हैं।
अगर तुम गौर करो तो तुम्हें छिपकली के सर पर बारीक सुराख महसूस होते हैं। ये उसके कान हैं। मगरमच्छ के भी इसी तरह के कान होते हैं, लेकिन हम उन्हें आसानी से महसूस नहीं कर सकते। किसकी खाल या जिल्द? अब तुम जान गए होगे कि जानवरों को उनके कानों से कैसे पहचाना जा सकता है। अब सोचना चाहिए कि क्या हम जानवरों को उनकी खाल या जिल्द से पहचान सकते हैं। सफ़ा चौदह। यहाँ एक तस्वीर दी गई है जिसमें कुछ जानवरों की तस्वीरें दी गई हैं। साथ ही कुछ जानवरों की जिल्दों की तस्वीरें भी दी गई हैं। तस्वीर में दिए गए जानवरों को दी गई तस्वीरों में जिल्द के नमूनों से मिलाओ। हर एक जानवर की तस्वीर में सही जिल्द के नमूने बनाओ। जानवरों की जिल्द पर ये मुख्तलिफ़ किस्म के नमूने उनके बालों की वजह से बने होते हैं, जो उनकी जिल्द पर होते हैं। क्या तुमने कभी किसी जानवर को बगैर बालों के महसूस किया है या उसके बाल हटा दिए गए हों? तसव्वुर करो कि जानवर कैसे लगेंगे अगर उनकी जिल्द पर कोई बाल ना हो। उनकी जिल्द पर कोई पैटर्न नहीं होगा। सफ़ा पंद्रह। तुमने मुंदरजा ज़ैल जानवरों में से कुछ को महसूस किया होगा। लोमड़ी, हाथी, गौरैया, कबूतर, मेंढक, कौवा, मोर, सुअर, चूहा, बिल्ली, भैंस, बतख, मुर्गी, ऊँट, छिपकली, गाय। नीचे दिए गए खानों में जानवरों के नाम दर्ज करो। कान महसूस होते हैं। जिल्द पर बाल होते हैं। कान महसूस नहीं होते। जिल्द के ऊपर पर होते हैं। तुमने गाय और भैंस को किस फहरिस्त में रखा है? क्या कुछ फासले से तुम उनकी जिल्द पर बाल महसूस कर सकते हो? उनमें से किसी एक के नज़दीक जाकर महसूस करो। क्या तुम बाल महसूस कर सकते हो? अगर तुम्हारी मुलाकात कभी किसी हाथी से हो जाए तो क्या तुम उसको छूकर महसूस करने की हिम्मत कर सकोगे? क्या तुम जानते हो कि हाथी के जिस्म पर भी बाल होते हैं? उस्ताद के लिए इस बाब में शामिल सभी जानवरों के बारे में मज़ीद तफसील से गुफ्तगू कीजिए, मसलन उनकी ग़िज़ाई आदत, रहन सहन वगैरह। जानवरों के बारे में हिस्सियत को बढ़ावा दीजिए। सफ़ा सोलह। क्या तुम बता सकते हो फहरिस्त में दर्ज कौन कौन से जानवर अंडे देते हैं? मालूम करो और उनके नाम पहले बॉक्स में लिखो। बच्चे देने वाले जानवरों के नाम दूसरे बॉक्स में दर्ज करो।
पहला बॉक्स, दूसरा बॉक्स। अब इससे पहले वाले सफ़े पर दोबारा जाओ और जिन जानवरों के नाम पहले बॉक्स में दर्ज हैं, उनके नीचे लकीर खींचो और दूसरे बॉक्स में दिए गए जानवरों के नामों के अतराफ दायरा बनाओ। तो तुमने क्या महसूस किया? वो जानवर जिनके कान बाहर होते हैं, उनकी जिल्द पर बाल होते हैं। ये जानवर बच्चों को जन्म देते हैं। वो जानवर जिनके कान बाहर की तरफ़ नहीं होते हैं, उनके जिस्म पर बाल नहीं होते। ये जानवर अंडे देते हैं। सफ़ा सत्रह। सवालात। क्या तुमने अपने घर या स्कूल के Aas Pass ऐसे जानवर महसूस किए हैं जिनके छोटे बच्चे होते हैं? अपनी कॉपी में उनके नाम दर्ज करो। क्या तुमने कभी कोई जानवर पाला है? या तुम किसी ऐसे आदमी को जानते हो जिसके पास पालतू जानवर है? पालतू जानवर के बारे में और मालूमात हासिल करो। वो कौन सा जानवर है? क्या उसका कोई नाम है? उसका नाम क्या है? उसको ये नाम किसने दिया? उसको खाने में क्या पसंद है? उसको दिन में कितनी मर्तबा खाना दिया जाता है? वो सोता कब है? वो कितनी देर तक सोता है? क्या इस जानवर की देखभाल के लिए कोई मखसूस तरीका इख्तियार किया जाता है? कैसे? क्या वो नाराज़ होता है? कब? तुम्हें कैसे मालूम होता है कि वो खफा है? सफ़ा अठारह। क्या उसकी जिल्द पर बाल हैं या पर हैं? क्या तुम उसके कान महसूस कर सकते हो? क्या वो बच्चा है या बड़ा? ये पालतू जानवर अंडे देता है या बच्चे पैदा करता है? क्या उसके छोटे बच्चे हैं? उसी जानवर की तस्वीर बनाओ और उसमें रंग भरो। उसको अपनी पसंद का कोई नाम दो। सफ़ा उन्नीस। इस तस्वीर के जिन हिस्सों में यकसा नंबर जैसे दो, चार, छः, आठ वगैरह लिखे हुए हैं, उनमें रंग भरो। रंग भरने के बाद क्या महसूस हो रहा है? पहचानो और जानवर का नाम लिखो। बहुत अरसे पहले ज़मीन पर डायनासोर पाए जाते थे, लेकिन अब वो बाकी नहीं रहे। अब हम उन्हें फ़िल्मों, तस्वीरों और किताबों में ही महसूस कर सकते हैं। डायनासोर के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करो और अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताओ। क्या तुमने कोई ऐसा जानवर महसूस किया है जिसकी थोड़ी सी मुशाबहत डायनासोर से है? क्या तुम्हें उसका नाम मालूम है? अपने बुज़ुर्गों से मालूम करो। बराए उस्ताद, बच्चे बहुत सारे मुख्तलिफ़ जानवरों के नाम ले सकते हैं, जो उनके ख्याल के मुताबिक डायनासोर से मिलते जुलते हैं। तमाम जवाबात काबिल कबूल हैं। आप इस तरह की मज़ीद सरगर्मियाँ तैयार कर सकते हैं और उन्हें तरतीब दे सकते हैं।
सफ़ा बीस। यहाँ एक तस्वीर दी गई है। इस तस्वीर में एक Janwar है। क्या तुम्हें मालूम है कि यह हमारा कौमी Janwar है? ये कहाँ रहता है? हिंदुस्तान में इसकी तादाद में कमी वाक़ हो रही है। इस पर गुफ्तगू करो कि ऐसा क्यों हो रहा है। अपनी चिड़िया बनाओ। कागज़ को तरह तरह से मोड़कर एक चिड़िया बनाओ। बराए उस्ताद। कागज़ की चिड़िया को बनाने के लिए ऐसे कागज़ का इस्तेमाल करें जिसके दोनों जानिब मुख्तलिफ़ रंग हों। अभी आप सुन रहे थे दर्जा चार की दरसी किताब हमारे Aas Pass का दूसरा बाब। आवाज़ मोइनुल हसन नियाज़ी।
तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग जगबंधु जाना, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.